नमस्कार दोस्तों, मैं वरुण पवार आप लोगों का अपने इस चैनल पे जिसका नाम है गढ़वाली बुला में फिर से स्वागत करता हूं। और आज हम इस वीडियो में Narendra Singh Negi ji के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि वो एक ऐसी प्रतिभा हैं, ऐसे व्यक्ति विशेष हैं उत्तराखंड में जिनके बिना कि उत्तराखंड अधूरा है। ये अगर कहें तो इसमें कोई शंका नहीं होगी। Narendra Singh Negi ji उत्तराखंड के गढ़वाल हिस्से के मशहूर लोक गीतकार में से एक हैं। कहा जाता है कि अगर आप उत्तराखंड और वहाँ के लोग, समाज, जीवन शैली, संस्कृति, राजनीति आदि के बारे में जानना चाहते हैं तो या तो आप किसी महान विद्वान की कोई पुस्तक पढ़ लीजिए या फिर Narendra Singh Negi ji के गाने या गीत आप सुन लीजिए, आपको उत्तराखंड के बारे में सब कुछ पता चल जाएगा। उनकी श्री नेगी नाम की एक संस्था भी है उत्तराखंड में, जो कि लोक कलाकारों को एक स्थान प्रदान करती है कि वो वहाँ पे सीखें और अपनी कलाकृति के थ्रू जो उत्तराखंड के लोगों को है उन्हें एंटरटेन करें। इसके अलावा नेगी जी सिर्फ एक मनोरंजनकार नहीं बल्कि एक कलाकार भी हैं, संगीतकार भी हैं और एक बहुत बड़े कवि भी हैं। तो उन नेगी जी का जो जन्म है वो 12 अगस्त 1949 में पौड़ी गांव में हुआ था। पौड़ी ज़िले के पौड़ी गांव में हुआ था। उन्होंने अपने जीवन, अपने करियर में जो करियर की शुरुआत की थी उन्होंने पौड़ी से ही की थी और अब तक वे दुनिया भर के कई बड़े बड़े देशों में गाने गा चुके हैं। तो ये उनके बारे में एक ये बैकग्राउंड था। समय के साथ साथ नेगी जी ने गढ़वाल म्यूज़िक इंडस्ट्री में नए गायक भी शामिल हुए हैं ऐसे। लेकिन जो Narendra Singh Negi ji के जो गाने हैं वो आज की डेट में भी इतने रिलेवेंट हैं, इतने रिलेवेंट हैं कि लोग उन गानों से खुद को जोड़ पा रहे हैं। आज की डेट में जहाँ पे कि पॉप, जैज़, रॉक का ज़माना आ गया है, लोग वेस्टर्न कल्चर जो है उसका थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस भी उत्तराखंड की संस्कृति पे आ चुका है, लेकिन इस दौर में भी जो Narendra Singh Negi ji के जो गाने हैं वो गाने क्वालिटेटिव हैं, यानी आप उसको ये कह सकते हैं कि उसमें जो शब्दावली, इसमें जो लिरिक्स यूज़ हुए हैं वो आज भी एक उत्तराखंड को अपने गानों में एक प्रतिबिंब की तरह दर्शाते हैं वो। यानी आप आज की डेट में भी वो गाने इतने ही रिलेवेंट हैं। यानी आप यदि इनके कोई पुराने गाने सुन लीजिए और उनकी लिरिक्स आप देख लीजिए तो आप उन गानों को आज भी रिलेट कर पाएंगे। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ होती है जो कि नरेंद्र सिंह जी अपने गीत और संगीत के थ्रू हम तक जो पहुंचाते हैं। और हम चाहे कहीं पे भी हों, चाहे देश प्रदेश में हों या बाहर हों, हम उन गाने के थ्रू अपने आप को अपने रूट से कनेक्ट कर पाते हैं। यानी अपने उत्तराखंड में अपने गांव से, वहाँ की पहाड़ियों से, वहाँ की वादियों से अपने आप को जोड़ते हैं और महसूस करते हैं कि हम जुड़े हुए हैं उससे। तो ये ये एक बहुत बड़ी जो Narendra Singh Negi ji ने ये जिम्मेवारी ही नहीं है, बल्कि उन्होंने अपना पूरा करियर, अपना बचपना, जवानी और बुढ़ापा जो है वो उत्तराखंड के लिए ही न्योछावर कर दिया है उन्होंने। और ऐसे व्यक्ति विशेष और ऐसे गिफ्टेड पर्सन के लिए हम कह सकते हैं, गिफ्टेड है हमारे लिए वो, हम नमन करते हैं। और इसी कड़ी में मैं तो कुछ भी नहीं इनके सामने, पर मैंने कोशिश करी है अपनी इस फ्लूट के थ्रू कई उनके गाने जो भी हैं, कोई बहुत सारे फेमस जो गीत हैं उनके, उनको इस फ्लूट पे बजाने की कोशिश करी है। तो मैं वो सारी लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप देखिए उनके, आप वो गाने सुनिए। और आप अगर आपको लगे कि हाँ ये जो बांसुरी पे जो ये धुन निकल रही है ये उन गानों को कनेक्ट कर पा रही है आपसे, तो इस चीज़ में मैं अपने आप को बड़ा आभारी समझूंगा। और आप इन्हीं शब्दों के साथ आप इन गानों का मज़ा लीजिए मेरी इस फ्लूट पे। तब तक के लिए आप नई वीडियो बनाता हूँ जब तक के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद। और आप जुड़ते रहिए और देखते रहिए गढ़वाली भुला।